नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए इस चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है ROSSARI BIOTECH. देखिए ROSSARI BIOTECH एक अ, केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं और इस कंपनी के ऊपर मैं अ, हमेशा एक पॉजिटिव फीलिंग्स अ, रखता हूँ, क्योंकि कंपनी इतना छोटा होने के बाद भी एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस कंपनी कर रहा है। जैसे कंपनी के सिचुएशन देखेंगे तो कंपनी का जो बिजनेस है वो कुछ अलग-अलग कैटेगरीज में है, जैसे home, personal care and performance chemicals के ऊपर है, टेक्सटाइल स्पेशली केमिकल के ऊपर है, एनिमल हेल्थ एंड न्यूट्रिशन के ऊपर है। तो एक अलग-अलग कैटेगरीज में कंपनी क्या कर रहा है, खुद के बिजनेस को कर रहा है। अभी देखिए कंपनी का पी रेशियो कितना है, 37 है। आर ओ सी आर ओ ई कितना है, अच्छा खासा लेवल में देखने को मिला। और कंपनी का एनुअल इनकम कितना है, 107 है। डेप्थ कितना है, ना के बराबर है। इसका मतलब हर दिशा में कंपनी की एक पॉजिटिविटी देखने को मिलेगा। और सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट क्या है आप जानते हैं, कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट। देखिए हर जगह पे आपको यही सुनने को मिलेगा कि केमिकल सेक्टर का जो डिमांड है वो लगातार घटते चले जा रहे हैं, मगर आपको ROSSARI BIOTECH को देखकर नहीं लगेगा कि हाँ केमिकल सेक्टर के ऊपर प्रेशर है। जैसे देखिए सितंबर में 170 करोड़ का और 2020 में 170 करोड़ और 2021 में 385 करोड़ के आसपास सेल हुआ था। ये तो ठीक ठाक था। उसके बाद देखिए 2022 में 425 करोड़ के आसपास सेल हुआ, मतलब और भी बढ़ा। चलो अभी 2023 में 480 करोड़ के आसपास सेल हुआ, मतलब कंटिन्यूअसली कंपनी हर क्वार्टर को बीट करते आगे बढ़ रहा है। तो ये कंपनी के लिए एक बिग पॉजिटिव पॉइंट है। उसके साथ साथ आप देखेंगे एक्सपेंस को कंपनी मेंटेन किए और उस बेसिस में कंपनी का प्रॉफिट लगातार बढ़ते चला जा रहा है, लगातार बढ़ते चले जा रहा है। यही कारण के वजह से मैं ROSSARI BIOTECH के ऊपर एक पॉजिटिव फीलिंग्स रखता हूँ। इस कंपनी के ऊपर आपको ऑब्वियसली फोकस होना चाहिए, ऑब्वियसली इस कंपनी के ऊपर कुछ स्टडी करना चाहिए। देखिए कंपनी के ऊपर और एक चीज़ मैं बता दूं, कंपनी के देखिए बोरिंग्स एकदम कम है। तो आप कहेंगे सर इस बार कंपनी को इतना ज़्यादा बोरिंग्स लेने का क्या जरूरत पड़ा। देखिए कंपनी के ऊपर बोरिंग्स लेने के दो कारण है। पहली बात, कंपनी के सी डब्ल्यू I P, company खुद के बिजनेस के ऊपर 24 करोड़ पैसा लगा चुके हैं ऑनगोइंग प्रोसेसिंग में, प्रोडक्ट प्रोसेसिंग में कंपनी twenty four sorry twenty four thousand नहीं 24 करोड़ के आसपास पैसा लगाया है। अभी कंपनी के आधा एसेट के बारे में बात करूँ तो ट्रेड रिसीवेबल में कंपनी क्या किया, कंटिन्यूसली कंपनी के ऊपर क्या हुआ आप देखेंगे तो प्रोजेक्ट कंपनी को मिलते जा रहा है। तो इस बार कंपनी को 400 करोड़ के आसपास प्रोजेक्ट मिला और इसी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए कंपनी के हाथ में पैसा तो है, फिर भी कंपनी खुद के बिजनेस को जब भी बड़ा करते हैं तो कुछ लोन लेकर उसको बड़ा कर रहे हैं। तो उस बेसिस में देखा है तो कंपनी में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है।
और आगे चल के देखिए इस कंपनी और भी ज़्यादा बड़ा होने का चांसेस है, क्योंकि इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर भरोसा करते हैं। और इंस्टीट्यूशन कितना भरोसा करते हैं आपको म्यूचुअल फंड के माध्यम से दिखेगा। आपको लग रहा है कि mutual fund continuously sell off कर रहा है, मगर यहाँ पे परसेंटेज देखेंगे तो कंटिन्यूसली इसके ऊपर क्या हो रहा है, ब्रॉड हो रहा है, मतलब बाइंग का परसेंटेज सेलिंग से कई गुना ज़्यादा है। तो एक प्लस पॉइंट है इस कंपनी के ऊपर जो आपको याद रखना होगा। और साथ ही साथ आप इस कंपनी के टेक्निकली जो चार्ट पैटर्न्स है उसके बारे में चर्चा करूँ तो आप देखेंगे तो एक पैटर्न्स बना था यहाँ पे, कंटिन्यूसली एक बाइंग रेंज बना था और वो भी 27% के आसपास। तो इसके लिए आपको करना क्या था, मतलब सॉरी यहाँ पे कंफर्मेशन कम मिलता जब इस नीचे लेवल को टच करता इस लेवल को, तब यहाँ पे एंटी बनता और इस लेवल तक क्या बनता, टारगेट बनता। तो एंटी लेवल और टारगेट लेवल इसी तरीके से बनता। तो आपको समझना पड़ेगा यही लेवल एंटी लेवल से अभी यहाँ तक एंटी बनेगा और यहाँ तक टारगेट बनेगा। तो इस एंटी लेवल और टारगेट लेवल को फॉलोअप जरूर करिएगा। और अभी यहाँ पे तो एंटी नहीं बना, तो फिर से यहाँ पे क्या बनना है, देखिए मैं इंतजार करूँ, यहाँ पे एक शोल्डर पैटर्न क्रिएट हुआ और यहाँ पे एक कप बनेगा, उसके बाद एक शोल्डर बनेगा, तो मैं यहाँ पे एक एंटी देने के लिए तैयार रहूँगा। तो इसके लिए थोड़ा सा इंतजार मुझे करना पड़ेगा, क्योंकि जब एंटी बनेगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँगा। आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है टाटा स्टील। देखिए टाटा ग्रुप के एक पुराना और ट्रस्टेड कंपनी है टाटा स्टील। तो टाटा स्टील के ऊपर मैं सबसे पहले जो अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा वो है म्यूचुअल फंड ने लास्ट कुछ फ्यू मंथ्स में क्या करा है। देखिए टाटा स्टील के ऊपर दिसंबर में अच्छा खासा बाइंग हुआ, जो नवंबर मंथ में सिर्फ सत्रह सत्रह करोड़ के आसपास, सॉरी वन करोड़ सेवेंटी एट थाउजेंड के आसपास टोटल क्वांटिटी का बाइंग हुआ था। उस जगह पे दिसंबर मंथ में क्या हुआ, दिसंबर मंथ में आप देखेंगे तो तीन करोड़ से भी ज़्यादा उसको क्रॉस ओवर कर चुके हैं, मतलब नवंबर से दिसंबर तक डबल के आसपास हो चुके हैं। और अक्टूबर में भी बहुत कम था, मतलब लगातार क्या कर रहे हैं म्यूचुअल फंड क्या कर रहे हैं इस कंपनी के ऊपर बाइंग करते चले जा रहे हैं। अभी इस बाइंग के बेसिस में बात करूँ तो एज ए इन्वेस्टर आप देखेंगे तो डीएस के पास क्या हो रहा है, लगातार होल्डिंग बढ़ते चले जा रहा है। जो 18% का होल्डिंग था वो बढ़ के हो चुके 22% के आसपास। तो इंस्टीट्यूशन लगातार बाई कर रहा है, एफआईएस भी लगातार इसके ऊपर होल्डिंग को कंटिन्यू कर रहा है और प्रमोटर के पास भी होल्डिंग्स है और पब्लिक के पास भी होल्डिंग्स देखने को मिलेगा। तो कंपनी में दम है। कंपनी सर इस क्वार्टर में प्रॉफिट को नेगेटिव में कन्वर्ट किया, मगर मुझे लग रहा है कि नेक्स्ट क्वार्टर में कंपनी के ऊपर शायद और भी कुछ प्रेशराइज देखने को मिले। क्या होगा वो तो रिजल्ट में ही पता चलेगा। तो कंपनीज के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना, तो फाइनली क्या हुआ, बहुत दिनों के बाद क्या हुआ आप देखेंगे, देखिए क्या बना, एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल बना, फाइनली ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट कंफर्मेशन होने के बाद एक रिट्रेसमेंट आया था, कहाँ तक आया, यहाँ पे जो प्रीवियस इसका सपोर्ट था उसी सपोर्ट को टेस्ट किया और उसके बाद देखिए 200 डेज ईएमए को भी वो टेस्ट किए। तो इसके बाद धीरे धीरे करके ऊपर जाने का वो कोशिश कर रहे हैं और इजी तरीके से इस टारगेट को अचीव करने का कोशिश करेगा। तो 147 का इसका टारगेट है, इस टारगेट लेकर वो चल रहा है। तो मेरे हिसाब से अच्छा खासा यहाँ पे टारगेट अचीव करने का वो कोशिश जरूर करेंगे। तो मेरे हिसाब से एक बेस्ट पॉइंट यहाँ पे देखने को मिला। और इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं एक ही बात कहूँगा कि यहाँ पे जो करेक्शन मोमेंटम देखने को मिला है, देखिए मार्केट जब करेक्शन होता है तब सबसे ज़्यादा स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के ऊपर भी प्रेशराइज देखने को मिल जाता है। अभी यहाँ से वो रिवर्सल करते हैं कि यहाँ पे फिर से रिटेस्ट करेगा, वो तो आपको बाद में पता चलेगा। तो फिलहाल के लिए मैं टाटा स्टील के ऊपर ऑब्वियसली एक बुलिश फील रखता हूँ और मेरा जो एंटी लेवल है इस जगह पे, और एक्चुअली मेरा एंटी लेवल इस जगह पे है क्योंकि ब्रेकआउट होने के बाद 50% ऊपर चला गया था। जब भी इस तरीके से 50% के आसपास ऊपर चला जाता है, मैं इंतजार करता हूँ रिट्रेसमेंट हो तो इसके ऊपर टच करे तो यहाँ पे एंटी बनेगा, उसके बाद धीरे धीरे करके टारगेट के नज़दीक जाएंगे। तो आपके क्या डिसीजन है इस कंपनी के ऊपर जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है पॉलीकैब। तो इसके ऊपर मैं बहुत दिनों से वीडियो बना रहा हूँ, कंटिन्यूसली वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा कमेंट्स आए पॉलीकैब्स के ऊपर जब पॉलीकैब्स के ऊपर बिग क्रैश देखने को मिला। तो बिग क्रैश होने के बाद मैं आपको चीख चीख कर यही बता रहा था कि वॉरेन बफेट जी के एक कोड हमेशा याद रखना, उनके एक वर्ड हमेशा याद रखना कि अच्छी कंपनी अगर आपको डिस्काउंट में दे तो उसके ऊपर टूट पड़ना। मतलब वो इस तरीके से बातचीत नहीं कहते, मतलब उसका कहने का मतलब यही था कि अच्छे कंपनी अगर आपको सस्ते में दे तो उस कंपनी आपको हमेशा के लिए आ, मतलब उस तरीके से कंपनी के ऊपर आपको एंटी लेने के लिए तैयार होना चाहिए। क्योंकि आप हम लोग बाजार में जब जाते हैं, जो कंपनी बेस्ट है, मान के चलिए हम लोग कोई भी आ, स्पीकर खरीदने के लिए गया और वो भी कोई सोनी का स्पीकर खरीदारी करने के लिए गया है, तो चलो सोनी स्पीकर छोड़ देते हैं, आईफोन। तो मान के चलिए कोई आईफोन खरीदारी करके करने के लिए गया और जो बाजार में कीमत हम लोग को देखने को मिला है 1 लाख। अगर आपको किसी दुकान में बता रहा है कि चलो मैं आज मैं इस कंपनी को 80,000 में बेचने वाला हूँ, तो 1 लाख का फ़ोन को मैं 80,000 में बेचूंगा और मेरे दुकान में आज डिस्काउंट लगा हुआ है, तो ऑब्वियसली देखेंगे उस दिन में उस दुकान में अच्छा खासा सेल होगा। क्यों होगा? क्योंकि वहाँ पे डिस्काउंट मिला, क्योंकि अच्छे ब्रांड का कंपनी को डिस्काउंट मिला। तो उसी तरीके से आपको ये भी सोचना है कि पॉलीकैब एक ब्रांडेड कंपनी है और इंडिया के नंबर 1 कंपनी है। तो जो लोग सोच रहे थे कि कंपनी के ऊपर न्यूज आने के कारण कंपनी खत्म हो जाएगा, 1000 करोड़ का कंपनी के ऊपर टैक्स लगा दिया, कंपनी बर्बाद हो जाएगा, मैं बार-बार बोलता हूँ मार्केट में आपको एक्सपीरियंस करना पड़ेगा। अब बिगिनर है तो आपको डर तो लगेगा, क्योंकि आपको लग रहा है कि एक दिन में 25% का गिरावट हो गया, सॉरी 3 दिन में तो कंपनी खत्म हो सकता है। तो ऐसे होगा नहीं, ऐसे अगर होता तो कोई मार्केट में निवेश नहीं करता। तो अच्छे कंपनी के ऊपर आपको हमेशा फोकस होना चाहिए। देखिए जिस तरीके से करेक्शन हो रहा था, मैंने आपको एक रेंज मार्किंग करके दिया था कि ये जो रेंज है ये स्ट्रांगली एक कंपनी के लिए सपोर्ट बनेगा, और उससे पहले ही कंपनी रिवर्सल कर गया और रिवर्स देखिए किस तरीके से बाउंस बैक किया। आपको क्या लग रहा होगा कि छोटा मोटा बाउंस बैक हुआ है? बिल्कुल नहीं। आपको मैं इस लोअर साइड से टॉप लेवल तक जहाँ तक करेक्शन किया अगर दिखा दूँ तो 18% का बाउंस बैक है, 18% का यहाँ पे कर, मतलब रिवर्सल किया है। तो सोचिए कंपनी किस तरीके से खुद को रिवर्स किया है। तो यही कंपनी मैं बार-बार बोलता हूँ, जब भी अच्छी कंपनी आपको सस्ते में मिले तो उसका फ़ायदा जरूर उठाइए, फटाफट आपको पैसा मिलेगा। फटाफट ना मिले कोई बात नहीं, आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा पैसा मिलेगा। तो आप कहेंगे इससे क्या इस लेवल में एंट्री ले लूँ? देखिए इस बात में मैं ऑब्वियसली आपके साथ या मतलब डिसीजन नहीं लूँगा, क्योंकि मैं अभी इस जगह पे कोई एंट्री नहीं लेने वाला हूँ। मैं लॉन्ग टर्म के लिए कुछ क्वांटिटी यहाँ पे ऐड कर चुका था, जब भी यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना उस दिन मैं ऐड किया था और मैं कंटिन्यू जरूर करूँगा इस कंपनी के ऊपर। अभी फिलहाल के लिए इस कंपनी के ऊपर मैं कोई ट्रेड नहीं लूँगा, क्योंकि जब तक मुझे कोई पैटर्न्स ना दिखे तब तक मैं कोई ट्रेड लेने के लिए तैयार नहीं रहूँगा। बाकी पॉलीकैब के ऊपर आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि इसके बारे में चर्चा करना मूर्खता होगा, क्योंकि कंपनी इसके ऊपर कंटिन्यूसली एक हाई लेवल का ग्रोथेबल कंपनी है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि म्यूचुअल फंड से लेकर इंस्टीट्यूशन से लेकर हर कोई व्यक्ति इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू होल्डिंग करना चाहते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है मास फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड। तो मास फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड के ऊपर एक DIVIDEND का अनाउंसमेंट था, 22 तारीख को आपको 3 रुपये करके DIVIDEND मिलने वाला है। तो जो लोग एक्स्ट्रा बेनिफिट पाना चाहते हैं तो इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करिए, उसके बाद काम करिए। अगर इस कंपनी के डिटेल्स के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे जरूर कमेंट्स करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।